नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए इस comics को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये comics है नौ दो ग्यारह, जो कि परमाणु की comics है। तो चलिए शुरू करते हैं। वक्त के साथ साथ इंसान भी बदला है, उसके विचारों, रहन सहन, खान पान सभी में क्रांतिकारी बदलाव आया है। लेकिन प्राचीन काल से आज तक अगर कुछ नहीं बदला तो वो है कीमती गहनों के प्रति इंसानी मोह। और अगर वो गहना ऐसा नौलखा हार हो तो बात ही क्या। प्रदर्शनी के लिए रखा ये बेशकीमती हार सारा दिन लोगों के आकर्षण का केंद्र बना रहता है। लेकिन आज रात को भी ये हार किसी की आंखों की चमक बढ़ा रहा है। आज नौ तारीख का ये नौ बजने में नौ मिनट का समय मुझे हमेशा याद रहेगा, क्योंकि आज मैं हासिल करूंगा ये प्राचीन नौलखा हार, जिसकी कीमत आजकल एक करोड़ से कम नहीं होगी। इसे मैं नब्बे लाख से नौ पैसे भी कम में किसी से नहीं बेचूंगा। तू ऐसा कैसे कर पाएगा ये तो पता नहीं, लेकिन अगर तू जरा भी हिला तो नौ सौ गोलियां तेरे शरीर में घुस जाएगी। ओह, तो तुम इस नौलखा हार के रक्षक हो। अगर तुम नौ होते तो मैं तुम्हारी बात को मानकर रुक भी गया होता, लेकिन अफसोस सिर्फ तुम दो हो और तुम्हें ठिकाने लगाने में मुझे लगेंगे सिर्फ नौ सेकेंड। अब अगले नौ सेकेंड में इस शोकेस में रखा ये हार खनाक मेरे हाथों में होगा। मेरा काम हो गया। अब सिर्फ नौ सेकेंड ही लगेंगे मुझे यहाँ से उड़न छू होने में। आह ताड़। नौ सेकेंड में वहां से ओझल होने में भागने भागते हुए नौ रतन के नौ रतन को उस जोरदार वार से अगले ही सेकंड नजर आई जमीन और परमाणु। मैं पहले से ही जानता था कि तुम जैसे किसी उठाईगिरी की नजरे में यह नौलखा हार खटक सकता है, इसलिए मैं इस हार की निगरानी कर रहा था। अब देख मैं कैसे तुझे अगले नौ सेकंड में सेंट्रल जेल पहुंचाता हूँ। ओफ धड़ाक। नौ रतन को जेल पहुंचाना तेरा सपना नौ जन्म तक भी पूरा नहीं हो पाएगा परमाणु। तेरी हरकतों ने बता दिया है कि तू सही सलामत मेरे साथ नहीं जाएगा। तुझे चाहिए लात घुसों की खुराक। ठीक तभी पास ही मौजूद घंटाघर के घंटे बज उठे। इसी के साथ परमाणु का अपने कानों पर हाथ रखने के लिए मजबूर हो जाना पड़ा। उफ, घंटे के बजने की ये आवाज़ तो कानों के पर्दे फाड़ दे रही है, लेकिन इस घंटाघर की आवाज़ इतनी तेज कैसे हो गई? यहाँ से बच निकलने का ये अतिरिक्त इंतजाम मैंने किया है। मैंने घंटाघर के घंटों की आवाज़ की फ्रीक्वेंसी बीस हज़ार किलो हर्ट्ज से ज़्यादा बढ़ा दी है, जो तुम जैसे को हिलाकर रख सकती है, जबकि मेरे जैसे को इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने अपने कानों में डॉट लगाए हुए हैं। उफ, घंटे की आवाज़ से त्रस्त परमाणु को नौरतन लात घुसे पर रख लिया।
लेकिन अभी वो परमाणु से भयभीत था। नौ बजे के घंटों का प्रभाव इस पर घंटे बाद, इस पर घंटे बंद होने के बाद भी सिर्फ़ नौ सेकंड रह पाएगा। मुझे उससे पहले ही यहाँ से भाग जाना है। टन, ये आखिरी घंटा बजा था। इसी के साथ नवरत्न ने परमाणु को छोड़कर तूफ़ान की गति से दौड़ लगाई। मैं तो चला। ओह, वो भाग लिया, लेकिन भागकर जाएगा कहाँ? धड़ाम, उफ, पछाड़ खाकर नीचे गिरा नवरत्न। अब परमाणु उसे संभलने का मौका कहाँ देने वाला था? क्या अब अब भी तुझे विश्वास है कि तू जेल नहीं पहुंचेगा? नवरत्न को विश्वास हो ना हो, लेकिन मुझे यह पक्का विश्वास है कि कि दुबे के होते तू नवरत्न को जेल नहीं ले जा सकता, चाहे दूसरा जन्म भी क्यों ना ले ले। अप्रत्याशित ढंग से वहाँ पहुँचे दुबे नामक उस शख्स ने न परमाणु की आँखों को देखने लायक छोड़ा और ना उसके शरीर को हिलने डुलने लायक। ओह, ये दो रिंग्स मेरे शरीर में कैसे आ फंसे, जिन्होंने मुझे बुरी तरह अपने गिरफ्त में ले लिया। ओह, काश मेरी आँखों में भीषण जलन ना होती रहती तो मैं उन्हें तो मैं उन्हें खोलकर देख सकता कि सामने क्या हो रहा है। सामने जो हो रहा था वो अब खत्म हो चुका था। नवरत्न को लेकर दुबे भाग खड़ा हुआ था। काफ़ी देर बाद परमाणु अपने आप को उस कैद से छुड़ा पाया। आखिर वे दोनों मेरे हाथ से निकल ही गए। लेकिन अगर अपनी हरकतों से बाज नहीं आए तो मुझे ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा। जल्दी वो दोनों मेरी गिरफ्त में होंगे। इधर शहर से बाहर एक सुनसान इलाके में। मुझे तुम जैसे आदमी की खोज थी, क्योंकि तुम तो तुम भी मेरी तरह ज्वेल थीफ हो और जवाज भी हो। परमाणु से टकराकर तुमने यह साबित कर दिया है कि मेरी योजना पर अगर तुम मेरे साथ दो तो मेरे साथ तुम्हारे भी वारे न्यारे हो सकते हैं। तुमने मुझे परमाणु से बचाया है। मैं हर तरह से तुम्हारा साथ देने को तैयार हूँ। मुझे अपनी योजना बताओ। फिर दुबे धीरे धीरे नवरत्न को अपनी सारी योजना बताता चला गया। सब कुछ सुनकर नवरत्न की आँखों की चमक कई गुना बढ़ती चली गई। बहुत खूब है तुम्हारी योजना, मैं इसके लिए एकदम तैयार हूँ। तो फिर मिलाओ हाथ, ताकि नौ और दो मिलकर हो जाए ग्यारह। दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर, जहाँ बनती है पूरी दिल्ली में कानून व्यवस्था और अमन चैन बनाए रखने की योजना। और इन योजनाओं को बहुत सी योजनाएँ अत्यंत गुप्त एवं महत्वपूर्ण होती है और ऐसी योजनाओं को कार्यान्वित करने की ज़िम्मेदारी जिन्हें सौंपी जाती है, उनमें प्रमुख है इंस्पेक्टर विनय। ओके सर, हर काम पूरी मुस्तैदी और सावधानी के साथ होगा। दिल्ली, जिसकी सड़कें पर हर जिसके जिसके सड़कें पर दिन रात दौड़ते हैं लाखों वाहन, और उन लाखों वाहनों में कुछ वाहन अति महत्वपूर्ण होते हैं, जिन पर टिकी रहती है किसी ना किसी को किसी ना किसी की गिद्ध सी निगाहें। डबल नाइन डबल टू।
सामने से आता वो कंटेनर ही हमें मालामाल कर देगा। दुबे के हाथ में थमे लाइटर की हल्की सी लौ सड़क पर फैले पेट्रोल के संपर्क में आते ही भीषण आग में बदल गई। दूसरे ही क्षण उस आग ने सड़क पर दौड़ते वाहन को रुकने के लिए मजबूर कर दिया। आगे सड़क पर आग लगी है। ये आग सड़क पर कैसे लगी? सावधान, ये किसी अपराधी की चाल भी हो सकती है। इंस्पेक्टर विनय बेहद सावधानी से जीप से उतरा, लेकिन उसका क्या किया जाए कि घात लगाए अप अपराधी पूरी तैयारी के साथ आए हों। साए साए, कितना भी सावधान रह, लेकिन इन अल्पिनों से तू नहीं बच पाएगा इंस्पेक्टर, जो सांड को भी दो पलों में बेहोश कर सकती है। लेकिन मैं तुम दोनों को गिरफ्तार किए बिना बेहोश नहीं होने वाला। तेरे होश ही तेरे तेरे होश ही हैं तेरे होश ही है तेरे ऐसा बोलने का कारण। लो, मैं इन्हें ठंडा किए देता हूँ, क्योंकि ना ना नौ मन तेल होगा और ना राधा नाचेगी। तड़ाक! आल्पिन की वजह से पहले से ही बेहाल इंस्पेक्टर विनय अब अपने पैरों पर खड़ा नहीं रह सका और उसके बेहोश होने के साथ ही दोनों बंद गाड़ी की तरफ बढ़ गए। जैसे लोग दूजे के चांद को देखने के लिए तरसते हैं, वैसे ही मैं इस गाड़ी में भरे खजानों को देखने के लिए तरस रहा हूँ। अब नहीं तरसोगे, मैं बंद दरवाज़ा खोलता हूँ। बंद गाड़ी में बंद गाड़ी में खजाना देखने की दोनों की लालसा गाड़ी के खुलते ही उड़न छू हो गई। आए, इसमें तो सिवाय जर्जर कबाड़ के कुछ नहीं है। यही था खुदाई में निकला खजाना जिसके लिए तुम राजनगर से यहाँ आए थे। ओह, या तो मुझे कोई गलतफहमी हुई है या फिर सरकार को इसकी खबर पहले से लग गई, इसलिए उन्होंने खुदाई में निकला खजाना किसी और रास्ते से दिल्ली पहुंचा दिया होगा। ऐसा ही हुआ है। इतनी मेहनत के बाद हमारे हाथ कुछ नहीं लगा। नहीं, शायद हमारे हाथ कुछ लगा है। वो देखो, मूर्ति के हाथ में पहने हुए ये सोने के कड़े, जिन जिनमें एक में नौ नग जड़े हुए हैं और एक में दो। लगता है इनको मूर्ति के हाथ से तो इसलिए नहीं निकाला गया क्योंकि उनमें क्योंकि उसके लिए प्राचीन मूर्ति तोड़नी पड़ती। इससे ये दो नग वाला कड़ा तो मुझे बहुत प्यारा लग रहा है, मैं तो इसे अपने हाथ में पहनूंगा। यह नौ नग वाला मुझे पसंद है, यह मेरी कलाई में खूब सजेगा। अगर ऐसा है तो ये कड़े इस मूर्ति की कलाई में क्यों पड़ रहे हैं? सही कहा। उस प्राचीन मूर्ति को तोड़कर दोनों ने अपने अपने पसंद के कड़े हासिल किए और उन्हें अपने अपने हाथों में पहनकर वहां से रवाना हो गए। खजानों को ना पाने की पीड़ा को अपने दिल में बसाए इधर जब इंस्पेक्टर विनय के होश वापस लौटे, आखिर वे दोनों शैतान लूटपाट करने में सफल हो गए। लेकिन वे इस लेकिन वे इस बैगन में भरे प्राचीन खजानों को तो यूं ही छोड़ गए। शायद नहीं, इस मूर्ति की कलाई के टूटे हाथ बता रहे हैं कि कोई ना कोई सामान यहाँ से जरूर गायब हुआ है, और गायब हुआ वो सामान दो कड़े जो इस प्राचीन मूर्ति के हाथों में थे। खुदाई में मिले एक पांडुलिपि को मैं पूरी तरह पढ़ नहीं पाया, लेकिन जितना मेरी समझ में आया उसके हिसाब से वो कड़े किसी अद्भुत शक्ति से भरे हो सकते हैं। कैसी अद्भुत शक्ति? इसका पता मैं पूरी तरह से इस इसका मैं अभी पूरी तरह पता नहीं लगा पाया। उन कड़े को जल्द ही जल्द से जल्द वापस हासिल करने की कोशिश करो। वे ज़रूर अनाड़ी थे, उन्हें प्राचीन खजानों की समझ नहीं थी। ठीक है प्रोफेसर साहब, मैं पूरी कोशिश करूंगा। उन कड़ों को निसंदेह ही नौरतन और दुबे ही ले गए हैं। उन्हें हासिल करने के लिए मुझे जल्द से जल्द उन दोनों को पकड़ना होगा। इसी बीच यहाँ अपने किसी भी कोशिश में हर अपने किसी भी कोशिश पे हम दौलत के नाम पर एक दमड़ी भी हासिल नहीं कर पाए। सिर्फ हमें ये दो कड़े दो कड़े ही मिले हैं, जो हमें इतने प्रिय हो गए हैं कि हम उन्हें बेच नहीं सकते हैं। इसी तरह तो हम दुनिया के सारी दौलत हासिल करने का सपना लेते हुए मर जाएंगे। आज ही पूरा होगा। ये देखो, मल्टीमीडिया संतानवे की लीचिंग स्थान इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम, दिनांक तीन छः संतानवे, समय दस से पाँच बजे तक। नए नौरतन नहीं, हमारा यह सपना पूरा होगा। अखबार के विज्ञापन को देखते हुए नवरत्न की आंखों में जो चमक थी वो हीरे की चमक को भी मात कर रही थी। वाह, सचमुच हमारा सपना आज ही पूरा होगा दुबे, और उसके लिए हमें तुरंत ही पहुंचना होगा इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम। नब्बे लाख रुपए की बिक्री हुई आज, लेकिन इस नब्बे लाख रुपए को तुम नहीं, हम अपने साथ ले जाएंगे। अरे ये तो बाहर की सारी सुरक्षा को भेद कर डक्टिंग के रास्ते अंदर आ पहुंचे। आना ही था, क्योंकि हमें चाहिए नब्बे लाख रुपए, और तुम और तुम हमारे और रुपयों के बीच में अड़चन हो, इसलिए तुम्हें दो पल में ही रास्ते से हटाना जरूरी है। आह आह, जल्दी सारी अड़चने हट चुकी थी और नब्बे लाख रुपया नौरतन वो दुबे के हाथ में पहुंच चुका था। कामयाबी ने हमारे कदम चूमे। जैसे चुपके से हम अंदर आए थे वैसे ही अब हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। तुरंत ही दोनों तेजी से डक्टिंग के रास्ते डक्टिंग में समाते चले गए। कोई सोच भी नहीं सकता अपना काम करने के लिए हम ये रास्ता अपनाएंगे। अपने अपने दिमागों की दाद देते दोनों तेजी से स्टेडियम से बाहर की तरफ बढ़े। अचानक दोनों ठिठक गए। अरे डक्टिंग का जो रास्ता हम खुला छोड़ गए थे वो तो बंद पड़ा है। शायद कोई चीज़ ऊपर शायद कोई चीज़ है ऊपर, मैं उसे हटाता हूँ। रास्ते के ऊपर मौजूद चीज़ को हटाकर दोनों बाहर निकले, लेकिन बाहर निकलते ही उन्हें मानो लकवा मार गया। होश फाख्ता हो गए उनके, क्योंकि ठीक उनके सामने खड़ा था परमाणु। महानुभाव महानुभाव के स्वागत के लिए परमाणु हाजिर है।
अचानक गजब की तेज़ी दिखाते हुए नवरत्न ने परमाणु पर छलांग लगा दी। अपनी ये हाजिरी यमराज के दरबार में जाकर भरना परमाणु, फुर्ती तो तूने अच्छी दिखाई नवरत्न, लेकिन तू भूल गया कि इस समय नौ नहीं बज रहे हैं। सही का परमाणु, सचमुच अभी नौ नहीं बज रहे हैं, इसलिए नवरत्न पावरफुल नहीं है। लेकिन अगर तू आंख खोलकर देखेगा तो तुझे पता चलेगा कि इस समय ठीक दो बज रहे हैं और नौ बजने से पहले तेरा यह लड़ना बेकार है, ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ। यानी ये समय है दुबे के दो दो हाथ करने का, और जब दुबे ऐसा मूड में होता है तो उसके शिकार की दो टके की औकात हो जाती है। तड़ाक! देख, इसे कहते हैं जो इसे कहते हैं सौ सुनार की और दो लोहार की। लेकिन परमाणु आज हर मुश्किल से बचकर अपने लक्ष्य को पाने की ठान कर आया था। मुझे इन दोनों के हाथों में पड़े कड़े को हासिल करना है, इसलिए इसका पूरा ध्यान रखना होगा कि मुझे ना तो वे मुझ पर हावी हो पाए और ना मुझसे बचकर जा पाए। परमाणु के इस बार ने नवरत्न को ऐसा उछाला कि वो संभल ना सका और ढलवा छत पर ढुलक और ढलवा छत पर लुढ़कता चला गया। ओह, छत से गिरकर नवरत्न जरूर मारा जाएगा, लेकिन मैं उसे बचाऊंगा। परमाणु से छुटकारा पाकर। उफ, अपनी पूरी ताकत लगाकर दुबे ने परमाणु से छुटकारा पाया और नवरत्न की तरफ दौड़ लगा दी। ठीक उसी समय ठीक समय पर नवरत्न तक पहुंचा दुबे। झपट कर उसके नीचे गिरते ही नवरत्न का हाथ थाम लिया। इसी के साथ मानो चमत्कार हो गया। एक झमाके के साथ ही दुबे और नवरत्न वहां से गायब हो गए। स्तंभ रह गया परमाणु, फटी की फटी रह गई उसकी आंखें। उफ, इस चमत्कार को अगर मैं अपनी आंखों से ना देख लेता तो कभी विश्वास नहीं करता। लेकिन आखिर गायब कैसे हो गए नवरत्न और दुबे? हमने गायब होने की शक्ति आ गई, हमें गायब होने की शक्ति आ गई है दुबे, हमें गायब होने की शक्ति आ गई है। अब हम चुटकियों में सारी दुनिया की दौलत अपने कदमों में डाल सकते हैं। इन चमत्कारी कड़ों की बदौलत अनजाने में हम एक बहुत बड़ी ताकत के मालिक बन बैठे हैं। लेकिन ऐसा हम बाद में करेंगे। अपनी इस ताकत के बल पर हमें सबसे पहले अपने उस दुश्मन को खत्म करेंगे जिसकी वजह से हम अपनी लाख कोशिश के बाद भी अपने सपने की झलक भी नहीं देख पाए हैं। और अपना वो दुश्मन है परमाणु। गुस्से की अधिकता से अंगारे की तरह दहक रही थी दोनों की आंखें और परमाणु की आंखें ढूंढ रही थी उन दोनों को। नवरत्न और दुबे को अब एक अद्भुत शक्ति मिल गई है। उस चीज के होते उन्हें पकड़ना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि अब बड़ी मुश्किल से नजर आएंगे वे दोनों। अरे, बुरी तरह चौंका था परमाणु, और उसका चौंकना ठीक ठीक भी था, क्योंकि उसे नजर आ रहे थे नवरत्न और दुबे। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये दोनों इतनी जल्दी दिख जाएंगे। उन्हें धर दबोचने का यही सुनहरा मौका है। ये दोनों मेरी तरफ से बेखबर है। तेजी से नीचे की तरफ लपका परमाणु। काश वो जानता कि वो हर समय दुश्मन की नज़र में था। वह हमारे पीछे आ रहा है, आने दो, उसकी मौत उसे हमारे पास खींचकर ला रही है। परमाणु एक जाल में फंसने जा रहा था।
और तब जब उसको इसकी भनक लगी, तब तक देर हो चुकी थी। ओह, अंदर घुसते ही तरंगे उससे आ टकराई, जिसे उसे सिर थामने को मजबूर कर दिया। परमाणु तड़पा छटपटाया, लेकिन उसने अपने होश नहीं खोने दिए। उफ, इन घातक तरंगों ने मेरे मस्तिष्क को हिलाकर रख दिया, लेकिन फिर भी मुझे अपने होश को कायम रखना है, क्योंकि तभी मैं इन्हें पकड़ने में सफल हो सकूंगा। आह, हा हा, परमाणु तो नौ और दो ग्यारह जन्म, नौ और दो ग्यारह जन्म तक भी हम दोनों को नहीं पकड़ सकता, कितनी भी कोशिश करके देख ले। ओह, ये मेरी परमाणु रस्सी से बचकर उस बॉयलर में जा घुसे हैं। अब उन्हें पकड़ना मेरे लिए मुश्किल नहीं होगा। लहराता हुआ परमाणु भी उस बॉयलर में प्रवेश करता चला गया। वह सी ठहाका वह सी ठहाका लगा उठे हुए दोनों शैतान। हा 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 हा, बिजली बनाने के काम आने वाले ये बॉयलर ही वह बॉयलर ही वो बेदी है जहाँ तेरी बलि चढ़ाई जाएगी। तुझे अपने पीछे लगाकर यहाँ तक लाने का तो प्लान था हमारा, अब तू इस बॉयलर में रुक, हम चले। तुरंत ही दोनों गायब हो गए। इसी के साथ एक झटके से चेतन हो गया परमाणु का घूमता मस्तिष्क। ओह, मैंने अपने आप को उनके जाल में फंसा लिया। अब मेरी भलाई इसी में है कि मैं क्षण को कोई हिस्सा गवाए बिना ही बाहर निकल जाऊं। उफ, उस हैच के बंद होने के साथ ही परमाणु के लिए बाहर निकलने का रास्ता बंद हो गया। परमाणु मौत के जबड़े में फंस चुका था। हैच का मतलब एयर टाइट ढक्कन होता है। और बाहर अट्ठासा कर रहे थे नवरत्न और दुबे। हा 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 हा। बहुत सोच समझकर परमाणु को मैंने इस एयर टाइट बॉयलर में फंसाया है। वो अपनी किसी भी शक्ति से बॉयलर की पाँच फुट मोटी लोहे की दीवार को नहीं काट सकता और ना किसी भी तरह ट्रांसमिट हो सकता है, क्योंकि इस बॉयलर के दोनों तरह के हैच बाहर से बंद है। फिलहाल तो उसे सिर्फ हम खोल सकते हैं और हम इसे खोलेंगे परमाणु की लाश देखने के लिए। हा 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 हा। और लाश भी ऐसे ही जो बॉयलर की तपती दीवारों की वजह से जलकर राख चुक राख हो चुकी होगी, क्योंकि मैंने दबा दिया है ये स्विच, जिसकी वजह से बॉयलर होने लगता है गर्म। उफ, बॉयलर की दीवार गर्म होने लगी है, कुछ ही देर में तपने लगेगी और फिर मैं जलकर राख हो जाऊंगा। ना फिर या फिर ऐसी नौबत आने से पहले ही इस एयर टाइट बॉयलर में ऑक्सीजन के बिना मारा जाऊंगा। बचने का कोई रास्ता नहीं है यहाँ। यहाँ से ना तो प्रो, प्रोफेसर मुझे ट्रांसमिट कर सकते हैं और ना मैं खुद ट्रांसमिट हो सकता हूँ। अब मैं हर हाल में मौत का निवाला बनूंगा। आह, लहरा कर गिर पड़ा परमाणु। जल्दी जिंदगी के लिए जलबिन मछली की भांति तड़फड़ा उठा। अब उसे लाश बनना ही था और बाहर खड़े नवरत्न और दुबे इसी का इंतजार कर रहे थे। परमाणु तो कभी का लाश में बदल गया हो गया। फिलहाल ऐसे वातावरण में इतनी देर तो कोई देवता भी जिंदा नहीं रह सकता। उसकी लाश देखने के बेताबी को अब मैं और दबाए नहीं रख सकता। मैं हैंच खोलता हूँ। हैंच खोलने का कष्ट क्यों उठा रहे हो? अगर अपने पीछे देख लोगे तो मैं खुद ब खुद तुम्हें दिख जाऊंगा।
प, प, parmanu ये, ये नहीं हो सकता, उसका बॉयलर से निकलना नामुमकिन है। मैं भी यही समझता था और यही सोचकर मैंने बॉयलर के अंदर जीने की आस छोड़ दी थी। लेकिन तभी एकाएक मुझे ध्यान आया, दोनों तरह से हैच बंद होने के बाद ये बॉयलर मुझे पूरी मुझे पूरी तरह एयर टाइट हो जाता है। फिर इनमें से पानी भरकर गर्म करके स्टीम बनाई जाती है। वही स्टीम डायनामो तक पहुंचकर उसे घुमाती है और तब बिजली पैदा होती है। इसका सीधा सा मतलब है इस बॉयलर के दोनों मुख्य हैचों के अलावा और कोई रास्ता है जिससे स्टीम की निकासी होती है। मुझे उस रास्ते को खोजना होगा और वैसे तो वो रास्ता भी बंद होगा, लेकिन मैं शायद आ, मैं उसे खोलने की कोई जुगत भिड़ा जुगत भिड़ा सकूं। मैं उस रास्ते की खोज में जुट गया और जल्दी यह वो रास्ता, लेकिन बाहर से स्क्रू टाइट के बोल्ट से बंद है, लेकिन ये बोल्ट अंदर तक निकला हुआ है, इसलिए इसे खोलने की एक कोशिश की जा सकती है। मैंने अंदर से उस बोल्ट की चूड़ियाँ घुमाकर उसे खोलने का प्रयास करना शुरू कर दिया। मेरी जी तोड़ मेहनत रंग लाई। बोल्ट खुल गया और कुछ ही पलों बाद बाहर जा गिरा। बाहर जाने का रास्ता नजर आने लगा। वो बहुत वो बहुत सकरा तो था, लेकिन मेरे ट्रांसमिट हुए शरीर के कणों को उनमें से निकलने में भला क्या परेशानी होनी थी। ऑफ, आह, तड़ाक, थाड़। और मुझे क्या परेशानी होनी थी तुम तक पहुंचने में। इस समय हम इसका मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए इस समय नौ दो ग्यारह होने का। अपना हाथ आगे बढ़ाओ। दोनों एक साथ तेजी से एक दूसरे की तरफ बढ़े, मगर उनके हाथ आपस में मिल जाते तो इन हाथों को मैं अब आपस में नहीं मिलने दूंगा। हाँ, सिर आपस में मिलाओ तो बात है। फटाक, आह! और जब सिर आपस में टकराते हैं तो इंसान नहीं तो इंसान हो, इंसान नहीं हो और जब सिर आपस में टकराते हैं तो इंसान नहीं इंसान नहीं होश नौ दो ग्यारह होते हैं। दोनों के बेहोश होते ही parmanu ने उनके कड़े उतार दिए और फिर parmanu ने उन्हें लेकर काला पानी जेल की तरफ लहराने में एक पल भी नहीं गवाया। इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है और मिलेंगे एक नई comics में। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें सपोर्ट करिए। Thank you.